नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा केला खाने के अद्भुत फायदे के बारे में। मित्रों, केला एक ऐसा फल है जो आसानी से हमें हर जगह मिल जाता है। दोस्तों, केला हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। मित्रों, इसमें फास्फोरस तथा विटामिन सिक्स, विटामिन बी तथा आयरन एवं कैल्शियम आदि की मात्रा बहुत होती है, जो कि हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने के लिए काफ़ी मानी जाती है। दोस्तों, केला का सेवन यदि आप प्रतिदिन करते हैं तो दोस्तों यकीन मानिए कि आपके शरीर की जो कमजोरी होगी, जो दुर्बलता होगी, वह ठीक हो जाएगी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि केला आसानी से हर और बारह महीना यह केला हमें खाने के लिए मिलता है, यानी कि आपको यह केला हर सीजन में प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप प्रतिदिन सुबह दो केले और एक गिलास दूध के साथ सेवन करते हैं तो दोस्तों आप देखेंगे कि मात्र एक महीना में आपका शरीर मोटा ताज़ा हो जाएगा, आप हेल्थी बन जाएंगे। दोस्तों, बहुत ही अच्छा और दिव्य उपाय है, यदि आप इसको करते हैं तो दोस्तों बिल्कुल आप अपने शरीर की कमजोरी को दूर कर सकते हैं तथा कई बीमारियों से बचाव कर सकते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा जो जिम करते हैं, जो पहलवान लोग होते हैं, वह लोग जो है कम से कम रोज़ छः से एक दर्जन केले खाते हैं प्रतिदिन और ऊपर से एक गिलास दूध पीते हैं। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखें कि कभी भी आप जो है दूध में केला मिला करके ना पिएं। अर्थात कहने का मतलब है दोस्तों, आप जो है बनाना और दूध को मिला करके ना पिएं, ठीक है। और अगर आपको दूध और केले का सेवन करना है तो दोस्तों आप क्या करें कि पहले केले खा लें, फिर बाद में दो मिनट बाद आप ऊपर से एक गिलास दूध पी लें। इससे दोस्तों क्या होता है कि आपका जो यह भोजन होता है, जो यह फल होता है, आसानी से पेट में पच जाता है। और यदि आप दूध को केले में मिला करके सेवन करते हैं तो दोस्तों इससे आपका हाजमा यानी पेट खराब हो सकता है। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान दें, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग केले के फ़ायदे तो बताते हैं किंतु सावधानियां नहीं बताते हैं, जो मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों, यदि आप मेरी इन बातों को आजमाते हैं, धारण करते हैं तो दोस्तों निश्चित ही आपको kele khane ke labh मिलेंगे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कम से कम छियानवे परसेंट लोग केले का सेवन करने का सही तरीका नहीं जानते हैं, जो मैं आपको बता रहा हूं। मित्रों, यदि कोई व्यक्ति लगातार दो केले और एक गिलास दूध के साथ सुबह रोज प्रतिदिन सेवन करता है तो दोस्तों यकीन मानिए एक महीने में उसके शरीर में अद्भुत बदलाव देखने को मिलता है। उसका शरीर जो दुबला पतला होता है वह हष्ट पुष्ट हो जाता है, यानी कि मोटा हो जाता है। और दोस्तों साथ ही साथ उसके शरीर में खून की मात्रा बढ़ जाती है और जो हृदय की समस्या है, यानी जो उसको हृदय रोग की जो परेशानी होती है वह ठीक हो जाती है। साथ ही साथ दोस्तों यदि उसके शरीर में थकावट बनी रहती है और उसको चक्कर आते हैं और उसके शरीर में कमजोरी बनी रहती है तो दोस्तों यदि आप केले का सेवन करते हैं तो दोस्तों आपको इन सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। मित्रों, हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो केले का सेवन प्रतिदिन करते हैं और इसके अद्भुत फायदे ले रहे हैं। मित्रों, यदि आप केले का सेवन करते हैं सही ढंग से तो दोस्तों आप देखेंगे कि आप दोस्तों कई बीमारियों से बचे रहेंगे और आपका शरीर हष्ट पुष्ट ताकतवर तथा बलवान बना रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों आपके शरीर की जो शक्ति है उसमें वृद्धि होगी और आपकी स्मरण शक्ति बढ़ेगी, आपकी आँखों की रोशनी बढ़ेगी, जो आपकी आंत है, जो आपके गुर्दे हैं उनको साफ करेगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको एक नई ऊर्जा प्रदान करेगा और आपके शरीर की थकावट दूर करेगा। दोस्तों आपने अधिकतर देखा होगा जो अखाड़े में पहलवान होते हैं, दोस्तों आप यकीन नहीं मानोगे, कम से कम वह लोग सुबह एक दर्जन केला और ऊपर से एक लोटा दूध पीते हैं और दोस्तों आप उनकी सेहत देख सकते हो और वह लोग जो है मोटे ताजे होते हैं एकदम। और कोई भी यदि अखाड़े में उनसे मल्ल युद्ध करता है, यानी कि दोस्तों कुश्ती करता है, तो दोस्तों वह लोग उसको बड़े आसानी से हरा देते हैं अपने अद्भुत बल के कारण, जो कि केले के द्वारा उन्हें प्राप्त हुआ है। मित्रों, केला हमारे शरीर में एक नई ऊर्जा प्रदान करता है तथा आपको और आपके शरीर को मेंटेन करके रखता है। साथ ही साथ दोस्तों आपके शरीर में जो कैलोरी की मात्रा कम हो जाती है, जो हमारे शरीर में जो एक कैलोरी की ज़रूरत होती है उसकी पूर्ति करता है। दोस्तों आपने देखा होगा कि आपके घर में या पड़ोस में या आपके रिश्तेदारों में आपने देखा होगा कई कई ऐसे लोग हैं जो अपनी सेहत को लेकर के बड़े ही सावधान रहते हैं और अपनी सेहत को बनाने के लिए, अपनी सेहत को ठीक करने के लिए, मोटा तथा फिट होने के लिए वो लोग केले तथा दूध का सेवन करते हैं। और दोस्तों और उनका शरीर भी हष्ट पुष्ट रहता है और वह लोग सभी से फुर्तीवान तथा एकदम ताकतवर होते हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे भी चाहूँगा कि केले का सेवन करें, अपना शरीर बनाएं, अपना सेहत बनाएं। और यदि आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं तो दोस्तों आपके लिए केले से अच्छा और केले से सस्ता कोई और फल नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप आज ही जाइए और केले को खरीदिए और सेवन करिए। ठीक है दोस्तों, जब भी आपको समय मिले। लेकिन एक बात ध्यान रखें दोस्तों, केले का सेवन रात में ना करें और अधिकतर हो सके तो केले का सेवन सुबह करें, नहीं तो चार बजे से पहले पहले सेवन कर लें शाम के टाइम। ठीक है दोस्तों, यानी कि छः ना बजाएं। ठीक है, सुबह आप आठ से लेकर के चार बजे के बीच में सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप शाम के समय केले का सेवन ना करें मित्रों, आपसे अनुरोध है। ठीक है दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कौन से रोगों में केला काम आता है। दोस्तों, यदि किसी के मुंह में छाले हो गए हैं तो गाय के दही के साथ कुछ दिनों तक केला खाने से छाले ठीक हो जाते हैं। तथा यदि आपको दस्त और पेचिश लग रही है, यदि आप गाय के दही में केला खाते हैं मिला करके, तो दोस्तों आपको दस्त तथा पेचिश में लाभ होगा। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप पेशाब रोग से परेशान हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, मूत्र रोग को ठीक करने के लिए आपको एक पका केला और आंवले का रस 20 ग्राम लें और उसमें चीनी शहद मिला करके फेंट लें और सुबह सुबह शौच आदि से निवृत्त होकर के आपको इसका सेवन करना है। आप देखेंगे कि दोस्तों आपके शरीर की जो मूत्र की समस्या है वह ठीक हो जाएगी। यदि आपके शरीर में अम्ल पित्त की दिक्कत है तो दोस्तों आप तो इसको ठीक करने के लिए मैं आपको एक और उपाय बताता हूं। दोस्तों यदि आपका जी मिचलाता है तो दोस्तों आप क्या करें, जी मिचलाने व गले से पेट तक जलन होने की स्थिति में पके केले को मथ कर उसमें देसी खांड व इलायची मिलाकर खाएं, इससे आपकी यह समस्या ठीक हो जाएगी। नक्सीर, नक्सीर के बारे में आपने सुना होगा दोस्तों कि नाक से खून निकलने लग जाता है। जब किसी को नक्सीर होता है तो उसके नाक से खून निकलता रहता है। तो, तो इस नक्सीर को ठीक करने के लिए केले के साथ मीठा दूध कुछ दिनों तक सेवन करने से नक्सीर ठीक हो जाती है। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप कम से कम रोज केला खाकर ऊपर से दूध में शहद मिलाकर पीना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको टीबी रोग से छुटकारा मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, केला खाकर ऊपर से दूध में शहद मिलाकर पीना चाहिए। टीबी, टीबी की भयंकर स्थिति में भी कच्चे केले या केले के तने का रस निकालकर एक दो कप कुछ दिनों तक घूंट घूंट करके दिन में कई बार पिलाएं। टीबी के रोगी से अनिवार्यतः मुक्ति मिल जाएगी। रस को प्रतिदिन ताज़ा निकाल कर ही लेना चाहिए। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। साथ ही साथ दोस्तों, जल जाना, यानी कि दोस्तों यदि जले हुए स्थान पर केला पीसकर लगाना चाहिए, इससे जला हुआ स्थान ठीक हो जाता है। कई बार हम जल जाते हैं आग से। और दांत खाज, खुजली, एक्जिमा व गंजापन से मुक्ति पाने के लिए बहुत सारे लोग जो है मतलब अजी मतलब बहुत सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि यदि आप दांत खाज, खुजली, एक्जिमा व गंजापन से परेशान हैं और यदि आप इससे मुक्त होना चाहते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है कि पके केले के गूदे को नींबू के रस में पीसकर मलहम बनाकर लेप करना चाहिए, इससे लाभ होगा और आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। यदि आपके हृदय में दर्द होता है तो आप केले खाइए, समस्या ठीक होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी जरूर दबाएं।